साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel study with ravi पर। जी हाँ दोस्तों, आज आज हम बात करेंगे बिहार बोर्ड 12th chemistry के objective के vvi question का। जी हाँ दोस्तों, VVI very very important question की बात करेंगे। जी हाँ दोस्तों, बिहार बोर्ड 2024 के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जी हाँ दोस्तों, क्लास शुरू करने से पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन। जी हाँ दोस्तों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बिहार बोर्ड 12th chemistry के लिए। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन अक्रिस्टलीय ठोस है। जी हाँ, जैसा कि आपने ठोस अवस्था चैप्टर पढ़ा होगा उसमें क्रिस्टलीय और अक्रिस्टलीय के बारे में बताया गया है। तो इनमें से कौन सा ऐसा अक्रिस्टलीय ठोस है? निम्नलिखित में से कौन अक्रिस्टलीय ठोस है? जी हाँ, कौन अक्रिस्टलीय ठोस है? फर्स्ट ऑप्शन बता रहा है आपको हीरा, दूसरा ग्रेफाइट, कांच या साधारण नमक। जी हाँ, इनमें से कौन अक्रिस्टलीय है? यह आपको बता दें साधारण नमक और हीरा और ग्रेफाइट ये क्रिस्टलीय है। जी हाँ, ये क्या है? क्रिस्टल है, क्रिस्टल है, ये क्या है? क्रिस्टल है। और कांच क्या है? जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपके स्क्रीन के सामने दिख रहा होगा आंसर भी है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहाँ जाकर आप ज्वाइन कर लेंगे, वहाँ इसके पूरा objective का पीडीएफ आपको दे दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कांच। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। अक्रिस्टलीय ठोस के रूप में जाना जाता है। जी हाँ, अक्रिस्टलीय ठोस के रूप में क्या कौन सा जाना जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है वास्तविक ठोस, झूठा ठोस या पॉलीक्रिस्टलीय ठोस या इनमें से कोई नहीं। जी हाँ दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा झूठा ठोस। जी हाँ, अक्रिस्टलीय के रूप में कौन जाना जाता है? झूठा ठोस। झूठा ठोस को ही अक्रिस्टलीय ठोस कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। अक्रिस्टलीय ठोस के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? अक्रिस्टलीय ठोस के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है पूछा है। जी हाँ, इस पर ध्यान दीजिएगा, बिहार बोर्ड में ये चकमा दे देगा आपको, है या नहीं है। जी हाँ, ये निश्चित ताप पर पिघलते हैं। फर्स्ट ऑप्शन कह रहा है ये निश्चित ताप पर पिघलते हैं, वे विषमदैशिक होते हैं। जी हाँ, ये दीर्घ परासी अवस्था में नहीं होते हैं, ये वास्तविक ठोस कहलाते हैं। जी हाँ, ये कौन सा होगा इसमें से ऑप्शन आप लोग बताइए। निम्नलिखित में से क्रिस्टलीय ठोस के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? वे दीर्घ परासी अवस्था में नहीं होते, ये गलत बात लिखा हुआ है। जी हाँ प्यारे साथियों, आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। इनमें से कौन सा गुण क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ का नहीं है? जी हाँ, इनमें से कौन सा गुण है जो क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ का नहीं है? जी हाँ दोस्तों, इसका आंसर आप लोगों को देना है। जी हाँ दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं हम लोग, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये ठोस अवस्था से लिया गया है कि इनमें से कौन सा गुण क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ का नहीं है। ये विषम विभिन्न दिशाओं में समान गुण रखते हैं क्या?
स्पष्ट द्रव्यमानांक है क्या, निश्चित ज्यामितीय आकार या उच्च आंतराण्विक बल। जी हाँ दोस्तों, इनमें से कौन सा आंसर हो जाएगा जो क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ का नहीं है? ये विभिन्न दिशाओं में समान गुण जो कहता है ये गलत बात है, विभिन्न दिशाओं में समान गुण नहीं रखता है। कहने का मतलब है जैसे क्रिस्टलीय ठोस का ऐसा व्यवस्था नहीं होता है, समान गुण नहीं रखता है, वो ऐसे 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 रहता है क्योंकि वो मजबूती से बंधे हुए रहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। मूल क्रिस्टल, क्रिस्टल तंत्रों की संख्या होती है। जी हाँ दोस्तों, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, बिहार बोर्ड में बार बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। जी हाँ, बार बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या है। जी हाँ, मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या कितनी है? तो वह है सात। जी हाँ, क्या है? सात। मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या कितनी है? सात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। NaCl क्रिस्टल की संरचना होती है। जी हाँ, NaCl बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, NaCl क्रिस्टल की संरचना होती है। जी हाँ, NaCl क्रिस्टल की संरचना कैसी होती है? पिंड केंद्रित होती है, फलक केंद्रित होती है, चतुष्कोणीय होती है या सरल घनाकार होती है। जी हाँ, इसका आंसर आप लोगों को देना है कि क्या होती है NaCl की संरचना। जी हाँ, फलक केंद्रक। जी हाँ, फलक केंद्रक, फलक केंद्रित, फलक केंद्रित होता है NaCl क्रिस्टल की संरचना। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा, इसका आंसर आप लोग दीजिए। घनाकार संरचना में पृष्ठ केंद्रित परमाणु की समन्वय संख्या होती है। जी हाँ, घनाकार संरचना, घनाकार संरचना में पृष्ठ केंद्रित, घनाकार संरचना में पृष्ठ पिंड, पिंड केंद्रित परमाणु की संख्या होती है। जी हाँ, ऐसा संरचना की बात कर रहा है घन के आकार का। जी हाँ, ऐसा संरचना की बात कर रहा है। इसमें पिंड कितने केंद्रित पूछ रहा है कि परमाणु की संख्या कितनी होती है। जी हाँ, वो आठ होता है। जी हाँ, कितना होता है? आठ, आठ होता है। चलिए अगला क्वेश्चन ये रहा। आठवां, आठवां नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये है कि किस रावा में, जी हाँ रावा यानी किस रावा में बिंदु डिफेक्ट, जी हाँ बिंदु डिफेक्ट उसके घनत्व को घटा देता है तो उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? किसी रवा में यदि बिंदु, बिंदु डिफेक्ट की जहाँ पे बात आए, जी हाँ दोस्तों वन मिनट, जी हाँ दोस्तों किसी रवा में अगर बिंदु डिफेक्ट उसके घनत्व को घटा देते हैं तो उसे क्या कहते हैं? जी हाँ सर्टोली, शर्ट, कोटी डिफेक्ट नहीं, सर्टोली डिफेक्ट होता है। जी हाँ दोस्तों, ये गलत टाइप है, सर्टोली डिफेक्ट के कारण ऐसा होता है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। निम्न में से कौन एक अवरोधक है? जी हाँ, निम्न में से कौन सा ऐसा है जो एक अवरोधक का कार्य करता है? जी हाँ, ग्रेफाइट के बात करें, यह एक अवरोधक नहीं है, यह सुचालक है।
डायमंड अवरोधक है, सिलिकॉन है या एल्युमिनियम है? जी हाँ, इनमें से कौन सा एक अवरोधक है? तो डायमंड। डायमंड क्या है? एक अवरोधक है। जी हाँ, आपको बता दें कि डायमंड अवरोधक है और ये साथ साथ उष्मा का, उष्मा का क्या है? उष्मा का चालक है। जी हाँ, अगर आप इसको हीट दीजिएगा, जी उष्मा का चालक है, क्या है? उष्मा का चालक है। अगर आपको हीट दीजिएगा इसको तो ये गर्म हो जाएगा और उष्मा का प्रवाह करेगा। ये, ये ध्यान रखिएगा, आपको यहाँ पर कंफ्यूज कर सकता है, यहाँ पर आपको दे देगा इनमें से कौन एक उष्मा अवरोधक है या चालक है, ये देकर पूछ सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन ये रहा कि ग्रेफाइट का संरचना क्या है? ग्रेफाइट का क्या संरचना है? टेट्रा हेक्स, टेट्राहेड्रल है या अष्टल ऑक्टाहेड्रल है? जी हाँ, टेट्राहेड्रल है या ऑक्टाहेड्रल है या हेक्सागोनल है या क्यूबिक है। ग्रेफाइट की संरचना क्या है? जी हाँ, हेक्सागोनल है। क्या है? हेक्सागोनल। ग्रेफाइट की संरचना क्या है? हेक्सागोनल है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको बता दें, अगर आप हमारे इस YouTube channel पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे और अपने दोस्तों को पास शेयर कर दे, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इस चैनल पर आपको क्वेश्चन कराया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, बिहार बोर्ड से रिलेटेड ही क्वेश्चन कराएंगे, आलतू फालतू क्वेश्चन यहाँ पर नहीं कराया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा कि क्रिस्टल जालक में, क्रिस्टल जालक में प्रति परमाणु अष्टफलक रिक्तियों की संख्या होती है। क्रिस्टल जालक में प्रति परमाणु अष्टफलक रिक्तियों की संख्या कितनी होती है? जी हाँ दोस्तों, दो होती है। कितनी होती है? दो। जी हाँ, इसका आंसर क्या हो जाएगा? दो। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट बारहवां नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा, सामान्य ताप एवं दाब पर, जी हाँ, सामान्य ताप एवं दाब पर किसी गैस के एक मोल का आयतन होता है। जी हाँ, एक मोल की बात कर रहा है कि सामान्य ताप एवं दाब पर एक मोल का आयतन कितना होता है? 22.4 लीटर। जी हाँ, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा 22.4 लीटर होता है। जी हाँ, 22.4 लीटर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन था। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा कि मोललता, जी हाँ, मोलरता के व्यक्त किया जाता है। जी हाँ, आपको यहाँ पर चकमा दे सकता है, एक मोलर, मोलरता होता है और एक होता है मोललता। जी हाँ, मोललता एक होता है, क्या होता है? एक मोललता होता है। यह तो मोल, मोलरता यहाँ पूछा है कि मोलरता के, मोलरता के व्यक्त किया जाता है मोल ग्राम लीटर में, मोलर मोल में, लीटर मोल में या मोल प्रति लीटर में या मोल बट्टे हंड्रेड एक हजार में। यह तो आपको बता दें कि मोल प्रति लीटर में मोलरता को व्यक्त किया जाता है। जी हाँ, मोल प्रति लीटर में। जी हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा, निम्न में से किस 0.1 मोल विलयन का हिमांक न्यूनतम होगा? जी हाँ, निम्न में से किसके 0.1 मोल विलयन का हिमांक न्यूनतम होगा? जी हाँ, पोटेशियम सल्फेट के, सोडियम क्लोराइड के, या यूरिया या ग्लूकोज। जी हाँ, इसका आंसर आप लोगों को देना है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो कृपया telegram channel को ज्वाइन कर लेंगे, वहाँ आपके आंसर और आंसर की के साथ आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाएगी।
जी हाँ दोस्तों, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पोटेशियम सल्फेट। जी हाँ, पोटेशियम सल्फेट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा, किसका क्वथनांक जीरो, किसका क्वथनांक वन वायुमंडलीय दाब पर सबसे उच्च होता है? जी हाँ, किसका सबसे ज़्यादा हाई होता है? जी हाँ, किसका हाई होता है वायुमंडलीय दाब या क्वथनांक वन वायुमंडलीय दाब की बात कर रहा है। जी हाँ, तो zero point one mole B A C L two, zero point one mole B A C L two. चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। बहुत ज़्यादा बीबी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर इस सीरीज को आप ज्वाइन कर लेंगे और अभी से अगर आप लगातार ये वीडियो देखेंगे, बार-बार देखेंगे, तो आपको डायरेक्ट माइंड में याद हो जाएगा और बिहार बोर्ड में आप हल्का मचा के आएंगे। 90% मार्क्स मैं निश्चित कहता हूँ कि इस लेक्चर से आपको आएंगे ही आएंगे, निश्चित है। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा कि वाष्प घनत्व का आपेक्षिक अवनमन समानुपाती होता है। किसके समानुपाती होता है वाष्प घनत्व का आपेक्षिक अवनमन? जी हाँ, यहाँ देना है ध्यान। वाष्प घनत्व का आपेक्षिक अवनमन घोले के मोल के प्रभाज के या घोलक के मोल प्रभाज के या घोलक के मोललता के या घोल के नॉर्मेलिटी के। जी हाँ, इसका आंसर घुलने के मोल प्रभाज। जी हाँ, क्या हो जाएगा? घुलने के मोल, घुलने के मोल प्रभाज। चलिए आगे चलते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा कि निम्न में से कौन सा अनुसंख्यक गुणधर्म नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा अनुसंख्यक गुणधर्म नहीं है? जी हाँ, निम्नलिखित में से कौन सा अनुसंख्यक गुणधर्म नहीं है? हिमांक का अवनमन अनुसंख्यक गुणधर्म नहीं है, प्रकाशीय क्रियाशीलता या क्वथनांक का उन्नयन या वाष्प दाब का अपेक्षिक अवनमन। यह दोस्तों जैसा कि आपको बता दें कि हिमांक के अवनमन, क्वथनांक का उन्नयन और वाष्प दाब का अपेक्षिक अवनमन, ये तीनों क्या है? ये तीनों वाष्प अनुसंख्यक गुणधर्म है। जी हाँ, ये है, यस ये है। और प्रकाशीय क्रियाशीलता ये कोई अनुसंख्यक गुणधर्म नहीं है। चलिए आगे चलते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। आपका इस, आप लोग इसका आंसर कमेंट में दीजिए कि ऊष्मा और विद्युत का अच्छा चालक है। जी हाँ, ऊष्मा और विद्युत का अच्छा चालक क्या है? कोक है, हीरा है, ग्रेफाइट है या चारकोल है। जैसा कि हमने ये क्वेश्चन पहले ही बता बता दिया हूँ कि ऊष्मा और विद्युत का भी पूछ लिया है, यहाँ पर दोनों मिक्स कर दिया है, यह तो ग्रेफाइट हो जाएगा क्योंकि मिक्स कर दिया है इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? ग्रेफाइट। और सिर्फ ऊष्मा का पूछता, जी हाँ, सिर्फ अगर ऊष्मा को सिर्फ पूछता तो क्या हो जाता? ग्रेफाइट नहीं होके क्या हो जाता? हीरा हो जाता। जी हाँ, क्या हो जाता? हीरा हो जाता। चलिए आगे चलते हैं। विद्युत अपघटन का उपयोग होता है। विद्युत अपघटन का उपयोग किस लिए होता है? विद्युत शोधन में होता है, विद्युत लेपन में होता है या ए और बी दोनों में, या इनमें से कोई नहीं। जी हाँ, ये कंफ्यूज कर सकता है आपको। चलिए, विद्युत अपघटन का उपयोग क्या किसमें होता है? ए और बी दोनों में। विद्युत शोधन में भी होता है, विद्युत लेपन में भी होता है, जी हाँ, दोनों में होता है।
बीसवां नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा कि विद्युत अपघटन का उदाहरण है। विद्युत अपघट्य का उदाहरण क्या है? चीनी है, सोडियम एसीटेट है, यूरिया है या बेंजीन है। जी हाँ, V V I very very important question आप लोगों को ये कराया जा रहा है कि विद्युत अपघटन का उदाहरण है सोडियम एसीटेट। सोडियम एसीटेट क्या है? विद्युत अपघटन का उदाहरण है। जी हाँ, सोडियम एसीटेट। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा कि इनमें से कौन विद्युत का सुचालक नहीं है? इनमें से कौन ऐसा है जो विद्युत का सुचालक नहीं है? जी हाँ दोस्तों, द्रवित NaCl, द्रवित N NaCl जी एक कॉपी हो गया, यहाँ पर आप इसको काट के KCl लिख लीजिए, और घोल या कॉपर। जी हाँ, इसका आंसर क्या हो जाएगा? द्रवित NaCl क्या हो जाएगा? विद्युत का सुचालक। कौन सा विद्युत का सुचालक नहीं है? द्रवित, एक सेकेंड, सॉरी दोस्तों, यहाँ पर क्वेश्चन गलत लिखा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, इनमें से कौन विद्युत का सुचालक नहीं है? द्रवित लिखा हुआ है तो NaCl विद्युत का सुचालक होगा ही होगा, क्योंकि ये ठोस अवस्था में विद्युत का सुचालक नहीं होता है और द्रवित अवस्था में विद्युत का सुचालक होता है। तो आप लोग यहाँ पर नहीं को काट लेंगे, क्या नहीं को काट लेंगे तब ये सही हो जाएगा। इनमें से कौन विद्युत का सुचालक है? द्रवित NaCl। Mistake हो जाता है टाइपिंग में। जी हाँ दोस्तों, निम्न में से कौन सा हेलोजन अम्ल सबसे प्रबल अपचायक होता है? निम्न में से कौन सा हैलोजन अम्ल है जो सबसे प्रबल अपचायक है? अपचायक जो दूसरे को ऑक्सीकरण कर दे। जी हाँ, H C L, H B R, H I, H F कौन सा होगा? जो हैलोजन अम्ल जो सबसे प्रबल अपचायक है एच I, H I सबसे प्रबल अपचायक होता है। तेईस नंबर क्वेश्चन साथियों आपके स्क्रीन के सामने ये रहा कि जंग लगा लगने से बचने के लिए कौन सा धातु ऑक्साइड का बचाव सतह बनाता है? जी हाँ, लेपित किया जाता है। कौन सा धातु को लेपित लेपित किया जाता है धातु पे। जी हाँ, धातु पे लेपित किया जाता है। कौन सा बचाव बचाव के लिए कौन सा ऑक्साइड को लेपित किया जाता है? कॉपर, सोना, चांदी या एल्युमिनियम। जी हाँ, इसका आंसर आप लोगों को देना है एल्युमिनियम का लेपन होता है। जैसा कि आपके घर में भी कोई वस्तु होगा जिस पर एल्युमिनियम का लेप होगा। जी हाँ, द्रवित सोडियम क्लोराइड। जी हाँ, द्रवित सोडियम क्लोराइड, जैसा कि हमने पीछे ये क्वेश्चन करवाया NaCl, द्रवित सोडियम क्लोराइड कि विद्युत अपघटन से कैथोड पर मुक्त होता है। कैथोड पर क्या जाता है? जैसे कि आपको पता होगा कि एक तरफ एनोड होता है और एक तरफ क्या होता है, कैथोड होता है। जी हाँ, तो कैथोड पर पूछा है कि क्या होता है, मुक्त क्या मुक्त होता है कैथोड पर। जी हाँ, क्लोरीन होता है, सोडियम होता है, सोडियम अमलगम होता है या हाइड्रोजन होता है। जी हाँ, इसका आंसर क्या हो जाएगा? सोडियम होता है। क्या होता है? सोडियम होता है।
पच्चीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने साथियों ये रहा कि फैराडे का विद्युत अपघटन का द्वितीयक नियम संबंधित है। फैराडे के विद्युत विच्छेदन का द्वितीय नियम संबंधित है, किससे संबंधित है? धनायन के परमाणु संख्या से, विद्युत अपघटन के समतुल्य भार से, या ऋणायन के परमाणु संख्या से, या धनायन के वेग से। जी हाँ, इसका आंसर आप लोगों को बताना है। जी हाँ दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा विद्युत अपघटन के समतुल्य भार से। किसके लिए? विद्युत अपघटन के समतुल्य भार से। चलिए आगे चलते हैं। 26 नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा कि निम्न में से कौन लायोफिलिक क्लोराइड है। जी हाँ, निम्न में से कौन ऐसा है जो लायोफिलिक क्लोराइड है? एक लायोफोबिक होता है, एक लायोफिलिक होता है। तो द्रव से प्यार करे वो लायोफिलिक, जो द्रव से यानी पानी से नफरत करे वो लायोफोबिक। तो निम्न में से कौन लायोफिलिक क्लोराइड है? दूध, गोंद, कुहासा, रक्त। जी हाँ, गोंद। गोंद में आप पानी मिलाइएगा तो वो पसंद नहीं करेगा। गोंद दूध में मिक्स हो जाता है, दूध में क्या होता है, पानी मिक्स हो जाता है। कुहासा में भी, क्योंकि कुहासा तो सिर्फ पानी ही होता है, वो बाष्प के रूप में रहता है और रक्त में भी मिल जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन साथियों आपके स्क्रीन के सामने कि कौन सी पृष्ठीय परिघटना नहीं है। जहाँ साथियों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि कौन सी पृष्ठीय परिघटना नहीं है जो पृष्ठ पर नहीं होता है। यह दोस्तों ये एक ऐसा पृष्ठ हो गया तो यहाँ पर कौन सी घटना नहीं होती है, परिघटना नहीं है। जी हाँ, इसका आंसर हो जाएगा समांगी उत्प्रेरण होगा या ठोस के मिलन होगा या जंग लगना। जंग लगना, जैसा कि साथियों आपको पता होगा कि जंग लगना पृष्ठीय परिघटना है, ठोस का मिलना भी है, ये दो ठोस आपस में मिल जाते हैं, पृष्ठीय है। समांगी उत्प्रेरण भी पृष्ठीय है। यह वैद्युत वैद्युत अपघटन अभिक्रिया ये पृष्ठीय परिघटना नहीं है। आगे चलते हैं 28 नंबर क्वेश्चन साथियों आपके स्क्रीन के सामने, इनमें से कौन क्लोराइडी घोल नहीं है? इनमें से कौन क्लोराइडी घोल नहीं है? जी हाँ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इनमें से कौन क्लोराइडी घोल नहीं है? धुआं, इंक, खून, वायु। कौन सा है? वायु क्लोराइडी नहीं होता। जी हाँ दोस्तों, आप इसको दोबारा से टू एक्स के स्पीड में देख लीजिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रट लीजिए, यहीं याद कर लीजिए। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को टाइम नहीं मिलेगा, यहीं पर याद करके आपको जाना है क्लास से ही, दोबारा देखना पड़े दोबारा देख लो। चलिए आगे चलते हैं। उनतीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा कि भौतिक अधिशोषण की दर किसके द्वारा बढ़ता है? भौतिक अधिशोषण की दर किसके द्वारा बढ़ता है? तापक्रम घटाने के साथ बढ़ता है, तापक्रम बढ़ाकर बढ़ता है, या दाब घटाकर, या सतह क्षेत्रफल घटाकर। भौतिक अधिशोषण की बात की है, रासायनिक अधिशोषण की बात नहीं की है। भौतिक अधिशोषण की दर किसके द्वारा बढ़ता है? जी हाँ साथियों, तापक्रम घटाकर। तापक्रम जैसे ही आप घटाइएगा भौतिक अधिशोषण की दर बढ़ जाएगी। जी हाँ, तापक्रम घटाकर। चलिए आगे चलते हैं। तीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा कि प्रतिरक्षी सॉल होते हैं। प्रतिरक्षी सॉल क्या होते हैं? फर्स्ट विलायक स्नेही, विलायक रोधी या दोनों या इनमें से कोई नहीं है। जी हाँ दोस्तों, प्रतिरक्षी सॉल क्या होते हैं? विलायक रो स्नेही होते हैं। क्या होते हैं? विलायक स्नेही होते हैं। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा कि जल में साबुन के क्लोराइडिक कारण होते हैं। जल में साबुन के क्लोराइडी जो साबुन के झाल झाग बन जाते हैं ऐसे ऐसे, किस कारण से होते हैं? ऋणावेश के कारण होते हैं या धनावेश के कारण होते हैं? ऋणावेश, अनावेश, धनावेश या ऋणावेश और धनावेश दोनों के कारण होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा क्या? ऋणावेश के कारण वापस में क्लोराइड हो जाते हैं। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने। कुहारा निम्न में से किस प्रकार के कोलाइडल सिस्टम का उदाहरण है? कुहारा कुहारा निम्न में से किस प्रकार के कोलाइडल क्रिस्टल सिस्टम का उदाहरण, सॉरी सिस्टम पूछा, सिस्टम का उदाहरण गैस में द्रव में, गैस का द्रव में विलायक नहीं, द्रव का गैस में विलायक, जी हाँ ये हो जाएगा द्रव का, द्रव का गैस में विलायक। यह द्रव रहता है और गैस में वो बना रहता है, द्रव का गैस में विलायक। जैसा कि आंसर भी दिया हुआ है यहाँ पर, कोई मिस्टेक ना हो आप लोगों को, कभी-कभी हमसे भी मिस्टेक हो जाती है, इसलिए यहाँ पर आंसर आपको डाला गया है। चलिए थाइमिन है, थाइमिन क्या है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थाइमिन क्या है? Five methyl uracil, four methyl uracil, three methyl uracil या वन मिथाइल यूरेसिल। जी हाँ, थ्री मिथाइल यूरेसिल। थाइमिन क्या है? थ्री मिथाइल यूरेसिल है। चलिए पैंतीस चौंतीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये है, एंजाइम जो मोनोसेकेराइड से अल्कोहल बनाने में सहायता करता है। ऐसा कौन सा एंजाइम है जो मोनोसेकेराइड से अल्कोहल बना देता है? लैक्टोज है, डायस्टेज है, एमाइलेज है, जाइमेज है। जी हाँ दोस्तों, फटाफट करेंगे, इसका आंसर क्या हो जाएगा? जाइमेज है। क्या है? जाइमेज है। चलिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा, विटामिन ए क्या कहलाता है? जी हाँ, विटामिन ए रेटिनॉल कहलाता है। क्या कहलाता है? रेटिनॉल। जी हाँ, रेटिनॉल, विटामिन ए किसको क्या कहते हैं? रेटिनॉल कहते हैं। विटामिन सी क्या है? विटामिन सी एस्कॉर्बिक अम्ल। जी हाँ, क्या है? एस्कॉर्बिक अम्ल। विटामिन सी को क्या कहते हैं? एस्कॉर्बिक, एस्कॉर्बिक अम्ल कहते हैं। चलिए आगे चलते हैं। कार्बोहाइड्रेट का सामान्य सूत्र क्या है? कार्बोहाइड्रेट का, कार्बोहाइड्रेट का सामान्य क्या है सूत्र क्या है? C O N H two O, C O N H H two O X या कुछ भी बोल सकते हैं यहाँ पे। कार्बोहाइड्रेट का सामान्य सूत्र क्या है? C X H two O Y. जी हाँ, इसको भी मॉडिफाई किया हुआ है, एक्स यहाँ पर डाल दिया है कंफ्यूज के लिए। चलिए आगे चलते हैं। लैक्टिक अम्ल में कायरल कार्बन की संख्या है, लैक्टिक अम्ल में कायरल कार्बन की संख्या कितनी होती है? यह दोस्तों चार होती है। कितनी होती है? एक होती है। लैक्टिक अम्ल में कायरल कार्बन की संख्या कितनी होती है? एक होती है। यहाँ कितना होती है? एक होती है। चलिए आगे चलते हैं। स्टार्च की मोनो मेरिक इकाई क्या है? स्टार्च की मोनोमेरिक इकाई क्या है? जी हाँ ग्लूकोज है। क्या है? ग्लूकोज है। फटाफट करेंगे दोस्तों, क्या है? ग्लूकोज है, ग्लूकोज है। चलिए आगे चलते हैं। अगला चालीस नंबर क्वेश्चन ये रहा दोस्तों। आज हम फिफ्टी मारेंगे, कितना मारेंगे? फिफ्टी। जी हाँ फिफ्टी मार कर ही रहेंगे आज। ग्लूकोज की बिलियन संरचना में आयरल नहीं, यहाँ पर कायरल हो जाएगा। क्या होगा? कायरल होगा। यहाँ पर क्या होगा? कायरल। कायरल कार्बन परमाणु की संख्या कितनी होती है? ग्लूकोज के विलयन में कायरल कार्बन परमाणुओं की संख्या होती है कितनी? चार। चलिए आगे चलते हैं। इकतालीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। नाइलॉन सिक्स सिक्स क्या है? एक पॉलीएमाइड है, पॉलीविनाइल है, पॉलीस्टीरीन है या पॉलीस्टर है। जी हाँ दोस्तों, नाइलॉन सिक्स सिक्स क्या है? एक पॉलीएमाइड है। क्या है? नाइलॉन सिक्स सिक्स एक पॉलीएमाइड है। चलिए आगे चलते हैं। निम्न में से संघनन बहुलक है। निम्न में से संघनन बहुलक जो बनाया गया हो, टेफ्लॉन है, पॉलीस्टाइरीन है, पीवीसी है या डेक्रॉन है। जी हाँ दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा डेक्रॉन। जी हाँ, डेक्रॉन क्या है? एक प्रकार का संघनन बहुलक है। प्राकृतिक रबर किसका उदाहरण है? जी हाँ दोस्तों, जब पेड़ से प्राप्त किया जाता है प्राकृतिक रबर किसका उदाहरण है? Butadiene, ethyl, ethene, styrene, isoprene. जी हाँ, इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्राकृतिक रबर आइसोप्रीन का उदाहरण है। सलोल प्रयुक्त होता है किसमें? सलोल किसमें प्रयुक्त होता है? रोगाणुरोधक, एंटीबायोटिक, दर्दनाशक, इनमें से कोई नहीं। जी हाँ, रोगाणुरोधक के लिए सलोल का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने साथियों ये रहा। इनमें से किसके द्वारा आंख के लेंस का उत्पादन किया जाता है? पीवीसी, टेफ्लॉन, बुना एस या पीएमएमए? जी हाँ, पीएमएमए पॉलीएमाइड, जी हाँ, इसका नेम होता है। चलिए आगे चलते हैं। निम्न में से कौन सी दवा बुखार को कम करता है? एनाल्जेसिक, एंटीबायोटिक्स या एंटीपायरेटिक। जी हाँ दोस्तों, इसका आंसर क्या हो जाएगा? एंटीपायरेटिक। ध्यान रखिएगा, बहुत आदमी इसको एंटीबायोटिक मारते हैं, लेकिन एंटीबायोटिक बुखार को कम करने में नहीं, एंटीपायरेटिक होता है। जी हाँ, एंटीपायरेटिक, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। पेनिसिलिन है, क्या है? हार्मोन, दर्द निवारक, एंटीबायोटिक, बायोटिक या एंटीबॉडी। जी हाँ, एंटीबायोटिक है जो सर्वप्रथम खोजा गया है पेनिसिलिन द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान। चलिए आगे चलते हैं। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। एस्प्रिन है, एस्प्रिन एक क्या है? एंटीबायोटिक, ज्वरनाशी, एंटीसेप्टिक। जी हाँ, एक ज्वरनाशी होता है। क्या होता है? एस्प्रिन एक ज्वरनाशी होता है। आगे चलते हैं।
आर्सेनिक औषधियों का मुख्यतः किसके उपचार में उपयोग होता है? आर्सेनिक औषधियों का मुख्यतः किसके उपचार में होता है? पीलिया, दूसरा तपेदिक, गनेरिया या हैजा। यह दोस्तों गनेरिया के लिए, निसेरिया गनेरिया जिसे हम कहते हैं, उसके लिए आर्सेनिक औषधियों का उपयोग किया जाता है। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन। जी हाँ दोस्तों, आज का लास्ट क्वेश्चन फिफ्टी नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि डेटॉल में है। जी हाँ दोस्तों, आप रोज इसको इस्तेमाल करते होइएगा। डेटॉल क्रिस्ट्रॉल एथेनॉल है, जाइलिनियोल है और प्लस्टरपिनियोल है, या क्लोरोजाइलिनियोल और प्लस्टरपिनियोल है, या उपयुक्त में से कोई नहीं है। जी हाँ दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा क्लोरोजाइलिनियोल और टर्पी टर्पिनियोल। जी हाँ दोस्तों, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आज आप कमेंट करके बताएंगे कि आज का क्लास कैसा रहा। जी हाँ दोस्तों, बहुत ज़्यादा मज़ा आया है आज के क्लास में। इसमें से आपको दो से तीन क्वेश्चन बिहार बोर्ड ठोस अवस्था चैप्टर से पूछ ही लेता है, जिसमें आपको देखने को मिला होगा कुछ कुछ क्वेश्चन, जैसे कि यही है। तो ये आपको chemistry and every day life से उठाया गया है। जी हाँ दोस्तों, एक दो क्वेश्चन ऐसा है जो मिक्स किया गया है इसमें, ऐसा नहीं कहेंगे कि नहीं किया गया, किया गया है, बिल्कुल किया गया है। जी हाँ दोस्तों, तो आज के लिए रखते हैं इतना ही। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है साथियों। जी हाँ दोस्तों, bye bye, take care, thanks for watching this video, bye bye, take care.